मक्का के नीचे दामों पर खरीदारी का दबाव धीरे धीरे बढ़ रहा है, जबकि आवक बेहद कमजोर बनी हुई है। मक्का ने स्टार्च निर्माताओं की सबसे ज्यादा खरीदारी देखी जा रही है। पशु आहार निर्माताओं की भी मांग अच्छी रहने से फिलहाल भाव में तेजी देखने को मिल रही है। उधर छावनी मंडी में मक्का के भाव साढ़े इक्कीस सौ से बाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुँच चुके हैं। दरअसल प्लांचों की ओर से मक्का में पैंतीस रुपए की तेजी के साथ भाव इक्कीस सौ सत्तर रुपये बोले गए हैं। मक्का की आवक मंडियों में फिलहाल 800 बोरी तक सीमित है और स्टॉकिस्ट सक्रिय हैं। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि मक्का की कीमतों में आगे तेजी बनी रह सकती है। दूसरी ओर गेहूँ में भी मांग का दबाव बराबर रहने से मक्का को सपोर्ट मिल रहा है। गेहूँ के उत्पादक मंडियों से पिछले दिनों कर्नाटक, तमिलनाडु के लिए गेहूँ की लोडिंग चलने से बाजार मजबूती के साथ कारोबार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आटा, मैदा, सूजी की चालानी मांग भी जोरदार देखने को मिल रही है। दूसरी ओर धीरे धीरे स्टॉक के माल बाजार में आना शुरू हो चुके हैं, जिसको देखते हुए जानकार मानकर चल रहे हैं कि निकट भविष्य में फिलहाल मक्के की कीमतों में तेजी के आसार काफी कम दिखाई दे रहे हैं। Bureau report, market times TV.